नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। आप रूठा ना करो हमसे, मेरे दिल की धड़कन बढ़ जाती है। दिल तो आपके नाम कर ही चुके हैं हम, एक जान ही बाकी है वो भी निकल जाती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाइयां और गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। अपने आज को कल से बेहतर बना दो, बस आने वाला कल अपने आप ही बेहतरीन हो जाएगा। असफलता का डर जिसके जहन से निकल जाता है, वो सफलता की दौड़ में सबसे आगे निकल जाता है। सहारा लेने की नहीं, खुद संभलने का प्रयास करो। आधा अधूरा काम मत करो, मेहनत करो और लक्ष्य प्राप्त करो। मेहनत दिल लगाकर नहीं बल्कि दिल लगाकर करो, तब ना तुम्हें थकान होगी और ना ही परेशानी होगी। चोंच में पानी आता नहीं ज्यादा, कामयाबी पाने के लिए ज्ञान के सागर में गोते लगाने पड़ते हैं। जिन्हें मुसीबतों के समंदर से डर लगता है, वो भला तैरना कैसे सीख सकते हैं। जीत का जुनून दिल में बैठा लो या फिर मुसीबतों के आगे हाथ खड़े कर घुटने टेक दो। फैसला आपको करना है। न पाने की ख्वाहिश, न खोने का डर, न कुछ मिलने की खुशी, न कुछ खोने का डर। आगे बढ़ो, आगे क्या होगा देखा जाएगा। छोटी छोटी परेशानियों से जो परेशान हो जाते हैं वो कभी कुछ बड़ा कर ही नहीं सकते। या तो दुनिया वालों की बात मान लो कि तुम कुछ नहीं कर सकते, या फिर अपने अंदर कुछ ऐसी बात ले आओ कि दुनिया भी कहने लगे कि तुम्हारे अंदर कुछ तो बात है। हाथ पैर मारना शुरू कर दो इससे पहले कि बात हाथ से निकल जाए। अवसर सभी को मिलता है, मगर जीता तो वही है जो उसे जाने नहीं देता। उड़ानें कितनी भी ऊंची क्यों ना हो, जमीन से ही भरी जाती हैं। जब चलने का मन ना करे तो खुद से पूछना कि चलना शुरू क्यों किया था। जब कुछ समझ ना आए तब भी कुछ ना कुछ करते रहना। या तो मेहनत बेतहाशा कीजिए या फिर बाकी लोगों की तरह सोशल मीडिया पर तमाशा कीजिए। रुकावट देखकर जो रुक जाते हैं वो कभी ज्यादा आगे तक नहीं जा सकते। कोशिश करिए कि आप कोशिश करना ना छोड़ें, क्योंकि जो कहीं भी कोशिश नहीं करते वो कहीं के भी नहीं रहते। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है ग्रीन यानी कि हरा, और शुभ अंक है वो रहने वाला है नंबर छह। आज का दिन उन लोगों के लिए कुछ खास होने वाला है जो अपने काम के क्षेत्र से अलग अपने लिए आय का कोई दूसरा साधन खड़ा करना चाहते हैं।
जो लोग बिजनेस में हैं उनके लिए इस समय बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। कुछ मामलों में आपको लोगों से नई तरह की सलाह मशवरा या फिर कोई क्रिएटिव प्लानिंग मिल सकती है, जो आपकी दिमाग की बत्ती जला देगी। आपको अपने रिश्तों के प्रति समर्पित होने का समय है ये, जो रिश्तों में प्रगाढ़ता भी आएगी, परिपक्वता आएगी, नए दोस्त भी आज आपके बन सकते हैं, जिससे जो है आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। आज आपकी लोकप्रियता के साथ साथ जनसंपर्क का दायरा भी बढ़ सकता है, यानी आपकी जो है आज काफ़ी लोगों से मुलाकातें हो सकती हैं, जो कि आगे चलकर जो है सामाजिक तौर पर आपका कार्य सफल करने में मददगार साबित होगी। इसी के साथ ही कुछ राजनीतिक लोगों से भी मुलाकातें होंगी, जो कि भविष्य में आपके लिए बेहद सुदृढ़ फायदेमंद हो सकती है। आज किसी समाज सेवी संस्था में भी आपका इम्पोर्टेंट योगदान रहने वाला है, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए। आज किसी भी तरह का लोन या फिर उधार लेना की योजना मत बनाइएगा। साथ ही साथ में किसी भी व्यक्ति के साथ लेन देन ना करें, ठगी और धोखे का शिकार आप हो सकते हैं। सितारे कह रहे हैं कि किसी भी कार्य पर बहुत ज़्यादा सोच विचार करना समय आपके हाथ से निकाल सकता है, इसलिए ज़्यादा जो है आप सोच और विचार में मत समय स्पेंड कीजिए, बल्कि ये कुछ करने की ठाने और करके दिखाइए। इसी के साथ ही आज का दिन आपके लिए किसी पुराने परिचित या कुछ पुराने दोस्तों से मिलने का भी हो सकता है। कई नए लोगों से आप मिल पाएंगे और हाँ, उनसे आपको काफ़ी मदद भी मिल सकती है। बिजनेस के विस्तार के लिहाज से आज के दिन शुरू किए गए काम आपको लंबे समय तक पॉजिटिव रिजल्ट देने वाले रहेंगे। आज कुछ लोगों के लिए लंबी यात्राएं भी लिखी हुई हैं, काफ़ी लंबी यात्राओं पर जा सकते हैं। हालांकि ये जो यात्रा है आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित नहीं हो पाएंगी, क्योंकि इससे जो है आपको शारीरिक थकान और मानसिक टेंशन काफ़ी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन जाना भी ज़रूरी है। इसी के साथ ही आज धार्मिक और आध्यात्मिक कृतियों के प्रति रुचि बढ़ेगी। साथ ही घर में भी इस तरह के कुछ कार्यक्रम कंप्लीट हो सकते हैं। आपका सिद्धांतवादी नजरिया समाज में आपको सम्मानजनक माहौल दिलवा सकता है। कभी-कभी कुछ पुरानी नेगेटिव बातें हावी होने से आपके मनोबल में कमी आ सकती है, यानी कि आप डामाडोल या हड़बड़ा सकते हैं। अपने स्वभाव को पॉजिटिव बनाए रखिएगा और हाँ, वर्तमान परिस्थितियों में ही अपना ध्यान रखना होगा। साथ ही आज नज़दीकी रिश्तेदारों से जो संबंध है, रिलेशन है, काफ़ी मधुर बनने वाले हैं, तो इसका आज आपको भरपूर मात्रा में लाभ उठा लेना चाहिए।
बात करते हैं बिजनेस और करियर की अब। तो बिजनेस और करियर आज के दिन कहता है कि नौकरी में किसी प्रकार के बदलाव या तबादले की स्थितियां बनी हुई हैं। शेयर में रिस्क प्रवृत्ति वाले कामों से बचना होगा, क्योंकि आपके साथ छल या फिर विश्वासघात भी हो सकता है। धन आने के साधन बनने वाले हैं, लेकिन साथ ही साथ में खर्चों की स्थितियां भी बनी हुई है, इसलिए सोच समझकर खर्च कीजिएगा। आज करियर को लेकर दिन बढ़िया कहे रहेगा। किसी पुराने प्रोजेक्ट का काम आज आप जो है बड़े ही आसानी से और चुटकियों में कंप्लीट कर पाएंगे। व्यवसाय में आज मार्केटिंग से रिलेटेड कार्यों को निपटाने के लिए उचित समय कहा जा सकता है। सारा दिन बाहर की गतिविधियों में ही व्यतीत हो पाएगा। आज कुछ ठोस फैसले भी आपके कामयाब होंगे जो कि रंग लाएंगे आने वाले दिनों में। नौकरी में भी स्थितियां मजबूत दिखाई दे रही हैं। सितारे कह रहे हैं कि आर्थिक स्थिति काफी बढ़िया रहने वाली है आने वाले दिनों में। इसी के साथ ही जो है आज आप कोई पार्ट टाइम जॉब या फिर बिजनेस शुरू करने के बारे में भी अपना मन बना सकते हैं। वैसे तो ये अच्छा रहेगा कि अगर आप पार्ट टाइम जॉब करेंगे तो आप सेल्फ डिपेंडेंट धीरे धीरे होते चले जाएंगे। इसी के साथ ही घर वालों का भी सम्मान आपको मिल पाएगा और बाहरी जगत में भी आपको सम्मान काफी हद तक मिल पाएगा। इसी के साथ ही जो आप में से कुछ लोग बच्चों के करियर को लेकर थोड़ा स्ट्रेस फील कर सकते हैं, रिजल्ट की टेंशन हो सकती है, लेकिन चिंता मत कीजिए, रिजल्ट आपके बच्चों का बढ़िया ही आएगा। और जो आपकी प्लानिंग है फ्यूचर की, वो भी आपकी इसकी जो मानसिक टेंशन है वो भी दूर होती चली जाएंगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कह रही है कि प्रेम संबंधों को पारिवारिक सहमति से विवाह संबंधी योजनाएं बननी शुरू हो सकती हैं, जिससे कि अस्मिता बनी रहेगी। बच्चों के अनुशासन डिसिप्लिन में रहने से घर का माहौल काफी खुशनुमा रहेगा। पति पत्नी के संबंधों में भी बहुत ही ज्यादा मिठास आनी शुरू हो जाएगी। इसी के साथ ही आज कुछ लोगों के मन में किसी पुरानी परिचित या फिर दोस्त के प्रति आकर्षण का भाव जग सकता है। हाँ, ऐसा हो सकता है, लेकिन मैं कहती हूँ जितना इससे दूर रहिएगा उतना ही ज्यादा बढ़िया आपके लिए रहेगा। प्रेम संबंधों के विवाह में बदलने के लिए समय अनुकूल कह रहा है आज सितारे आपके। परिवार का रवैया सहयोगात्मक आपको आज दिखने लगेगा। आज आपको ऐसा लगेगा कि आज का दिन उन दिनों में से एक है जो बहुत ही आपके लिए लाजवाब और खुशनुमा है, जैसा कि आप पहले महसूस किया करते थे। पारिवारिक वातावरण में किसी प्रकार का तनाव उत्पन्न मत होने दीजिएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अपने बस गुस्से को और चिड़चिड़ेपन को जरा दूर रखिएगा और साइड पर रखिएगा। इसलिए आज आपको अपने स्वभाव पर भी नियंत्रण करना ही चाहिए। चलिए बात कर लेते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो गरिष्ठ खान पान की वजह से आज लीवर में कोई इन्फेक्शन हो सकती है। बेहतर तो यही होगा कि आयुर्वेदिक चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, क्योंकि लीवर का इलाज आयुर्वेदिक में ही आपको मिल सकता है। इसी के साथ ही जो है आपको खाने पीने की चीज़ों पर बहुत ही ज़्यादा आपको परहेज करना पड़ेगा।
आज भारी काम करते समय सावधानी बरतिए, हाथ या फिर कमर में चोट लगने का डर बना रहेगा। आज आपको गले में खराश भी हो सकती है, इसलिए समय पर जो है आप गर्म पानी पीते रहिएगा। बाकी लोगों का जो स्वास्थ्य है वो सामान्य कहा जा सकता है। मौसम के बदलाव की वजह से भी कुछ आलस भरी स्थितियां जो हैं आज आपके सामने आ सकती हैं, इसलिए जो है अपने आप को हमेशा एक्टिव रखिएगा। चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपको अपनी जेब में जो है या फिर अपने साथ पर्स में पीले रंग की कोई चीज़ या पीले रंग का रुमाल अवश्य रखना चाहिए। इससे जो है आपके बनते बनाए जो काम बिगड़ते थे वो बनने शुरू हो जाएंगे। साथ ही में अगर आज आप भगवान विष्णु की पूजा करते हैं या उनके मंत्रों का जाप करते हैं तो आज आप पर बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, ये आप महसूस कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।